जिंदगी में इतनी तेजी से आगे दौड़ो कि लोगों के बुराई के धागे आपके पैरों में आते ही टूट जाएं। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आपका स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप अपनी निरंतरता इसी प्रकार बनाए हुए हैं। वैसे मैं इन पंक्तियों का ज़्यादा उल्लेख नहीं करूंगा, आप इसे भलीभांति जान सकते हैं। तो इन सब सारी चीज़ों को किनारे करते हुए हम अपनी निरंतरता बरकरार रखते हैं। साथियों, हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल। भारतीय भूगोल के अंतर्गत हमने बहुत सारे टॉपिक कवर किए। आज हमारे जो टॉपिक है वो भारतीय खनिज से रिलेटेड, खनिज संसाधन से रिलेटेड प्रश्न है। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए इस प्रश्न सत्र को प्रारंभ करें। आइए छात्रों, यहाँ दिखाई दे रहा है आपको भारतीय भूगोल, और भारतीय भूगोल का हमारा विषय, इस टॉपिक है आज का खनिज संसाधन। ठीक है, तो आइए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ दिखाई दे रहा है आपको खनिज संसाधन में अग्रणी राज्य जितने हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसे याद करना अनिवार्य है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। प्रश्न है हमारा, प्रश्न क्रमांक एक है, निम्नलिखित में से कौन सा शैल समूह भारत में धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है? ठीक है, तो याद रखिएगा, अगर कहा जाए कि धात्विक खनिज का सबसे प्रमुख स्रोत कौन सा आपका शैल समूह है, तो धारवाड़ समूह इसका आंसर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें प्रश्न को समझते हुए भी चलना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। आइए, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो धातु है हमारे भारत में, बहुत ही महत्वपूर्ण, वो है आपका धारवाड़ क्रम का शैल समूह। ठीक है, तो आइए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, है ना। प्रश्न क्रमांक दो है हमारा, भारत के निम्न में से किस भाग में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार है? पश्चिम में नहीं, दक्षिण में नहीं, उत्तर में नहीं, दक्षिण पूर्व क्षेत्र में आपका सबसे क्या है, खनिज संसाधन के आपके सबसे बड़े भंडार हैं। आइए नक्शे में कुछ इस प्रकार देखें। ओहो, नक्शा नहीं डाला है, आइए नक्शा बना लेते हैं। ठीक है, आइए बनाते हैं नक्शा। ठीक, देखिए कुछ इस प्रकार से हम भारत का नक्शा बनाते हैं। ठीक है, देख लेना भाई, जैसे भी आड़ा तिरछा बनेगा समझ जाना। ओहो हो हो, पूरा मिटल गया। आइए कुछ इस प्रकार से हम नक्शे को बनाएं। कुछ इस प्रकार से आपको भारत का नक्शा दिखाई देगा। ठीक है, तो क्या बोला आपका दक्षिणी पूर्वी भाग। ठीक है, तो ये आपका नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। इस प्रकार से बांटे तो दक्षिणी पूर्व भाग कौन सा होगा, ये होगा। तो यहाँ पर जितने राज्य है वो आपका खनिज संसाधन से बहुत ही धनी राज्य है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें याद रखना है। छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, इस टाइप से हमें याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक तीन है हमारा, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को तथ्य ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। ठीक है भाई, ए क्या है तथ्य, गोंडवाना शैल समूह भारत का लगभग पंचानवे प्रतिशत कोयला प्रदान करता है। बिल्कुल सही, नब्बे प्रतिशत से अधिक जो है आपका गोंडवाना से आपका क्या मिलता है, कोयला मिलता है। ठीक, कथन कारण है, आर है, रीजन है आपका, अधिकांश लौह धात्विक और अलौह धात्विक खनिज धारवाड़ शैल समूह में पाए जाता से संबंधित है। बिल्कुल सही है। ठीक है, बताया मैं कि आपका धारवाड़ शैल समूह क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट धातु है हमारे भारत देश के दृष्टिकोण से। ठीक, तो आपका इसमें याद रखना है अपने अपने को, कारण तो सही नहीं लग रहा है क्योंकि दोनों अपने अपने क्षेत्र में है। ठीक है, आइए देखते हैं। तो ए आर दोनों सही है, ए आर दोनों सही है, ये भी जो है सही हो सकता है। ठीक है, अभी सही हुआ नहीं है। ठीक, उसके बाद क्या है, ए और आर दोनों सही है किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। ठीक, ये भी सही है। आइए, यही जो है इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, ऊपर में क्या बोल रहा है, आर ए की सही व्याख्या करता है। ठीक है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। इस प्रकार से प्रश्न को डील करना है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, प्रश्न तो दिखाई नहीं दे रहा भाई, ये तो नक्शा है। तो इस प्रकार से जो है कोयला क्षेत्र, जो प्रमुख कोयला क्षेत्र है, वो आप स्क्रीनशॉट लेके याद कर सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऐसे जगह का नाम सीधा सीधा जो है आपका शहर का नाम जहाँ खदान है, कोयले की खदान है, उससे डायरेक्ट आपका प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में जैसे उमरिया है, छत्तीसगढ़ में कोरबा है, तो उसी प्रकार से बहुत सारे तलचर है आपका झारखंड वाले क्षेत्र में, तो उस प्रकार से ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये सारे चीज़ें हमें याद होना चाहिए, रट डालो, नक्शा बना बना के प्रैक्टिस करो। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक चार है हमारा, निम्नलिखित भारतीय राज्य में लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है। ठीक है भाई, लौह अयस्क क्या, लौह अयस्क बिहार में तो है, मध्य प्रदेश में भी है, बिहार में भी है, उड़ीसा में भी है, पंजाब में नहीं है। ठीक है, हरियाणा वाले क्षेत्र में होता है लौह लौह अयस्क का उत्पादन, लेकिन पंजाब वाले क्षेत्र में नहीं होता है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा नक्शा। ठीक है, देखो यहाँ याद रखना है, हरियाणा वाले क्षेत्र में भी होता है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं, लेकिन पंजाब में आपका फिर नाराज हो गया भाई ये। ठीक, आराम से करें, यहाँ नहीं मिलता। आइए आगे बढ़ें, इसे याद करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। ठीक है, आइए आगे बढ़ते, या रोक के याद करा करो। उसके बाद है प्रश्न क्रमांक पाँच, खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? आंसर लगाओ। बहुत सारे अगर वन डे एग्जाम वाले सीनियर स्टूडेंट्स बैठे होंगे, वो देख रहे होंगे, आंसर लगाइए। ये हमेशा पैटर्न रहता है, कम ही परीक्षाओं में पूछा गया है। ठीक है, तो खेतड़ी जो कि राजस्थान में है, तांबा के लिए प्रसिद्ध है। आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका ताम तांबा क्षेत्र, ठीक है, तांबा क्षेत्र। तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़िए, ठीक है। प्रश्न क्रमांक छः है हमारा, सूची एक को सूची दो में सुमिलित कीजिए, नीचे दिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए, ठीक है भाई। खनिज है और देश है, ओके, ठीक है। तो इसका चांदी जो है वो आपका मेक्सिको होगा, इसका आंसर एक का तीन, ठीक। कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है, एक दो तीन, ठीक है भाई। चांदी का कहाँ है, मेक्सिको, ठीक। उसके बाद अभ्रक, भारत में जो है आपका अभ्रक बहुत ही ये होगा इसका, ठीक। उसके बाद है लौह अयस्क, लौह अयस्क के लिए आपका है रूसी संघ, तांबा के लिए है आपका चिली, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। क्या दिखाई दे रहा है, एक का तीन और आपका <clears throat> अभ्रक का भारत, तो ये हो जाएगा आंसर, ठीक है, ये रहा आंसर। तो इस प्रकार से इसे याद रखना है, ठीक है, इस प्रकार याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक सात है हमारा, निम्नलिखित लौह अयस्कों में से बैलाडीला में किसका खनन होता है? ठीक है, छत्तीसगढ़ वाले आंसर लगा सकते हैं, एनएमडीसी, ठीक। आइए, ये थोड़ा पेचीदा है, देखिए हेमेटाइट, सीडेराइट, लिमोनाइट या मैग्नेटाइट। याद रखिएगा आपका द्वितीय श्रेणी का लौह अयस्क हेमेटाइट जो है आपका बैलाडीला में आपका खनन होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ जो दिया है आपका लौह अयस्क के चारों चरण अनुसार आपका लौह अयस्क की आपकी क्वालिटी बताई है यहाँ पर, ठीक है। ये कैसे होता है आपका, चट्टानों में प्रतिशतता के अनुसार जो है आपका इसमें लोहे, लोहा, लोह, लोहा पाया जाता है, ठीक है। तो उस प्रकार से याद रखना है, ठीक। तो आइए देखते हैं, सबसे अच्छे क्वालिटी का होता है मैग्नेटाइट, मतलब पहला ले सकते हैं इसको, ठीक है। दूसरे नंबर का हेमेटाइट होता है, ठीक है। तीसरा नंबर का लि, लि, लिमोनाइट होता है, ठीक। उसके बाद चौथा नंबर आपका होता है सीडेराइट। तो ऐसे याद रख सकते हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट और सीडेराइट, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। और अगर बोला जाएगा कि मैग्नेटाइट जो आपका लौह अयस्क कहाँ मिलता है, तो आपका दक्षिण भारत में धारवाड़ क्षेत्र में। धारवाड़ क्षेत्र मतलब कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु वाले क्षेत्र में आपका क्या मिलता है, मैग्नेटाइट मिलता है। आइए आगे बढ़ें। प्रश्न क्रमांक आठ है हमारा, राजस्थान लगभग एकाधिकार है। ओके, ठीक है, जस्ता के लिए याद रखिएगा, राजस्थान में आपका एकाधिकार है। तांबा के लिए मत लगा देना, तांबा में सबसे अग्रणी जो उत्पादक राज्य है वो आपका मध्य प्रदेश है, ठीक है। यहाँ देखें हम लोग स्टार्टिंग में ही, ये देखो कहाँ गया, ये रहा, कहाँ गया तांबा, ये रहा आपका मध्य प्रदेश, ठीक है। आइए प्रश्न की ओर बढ़े अपन।
ये रहा प्रश्न, ठीक है। तो जस्ता के क्षेत्र में राजस्थान में एकाधिकार है, वर्तमान स्थिति भी यही है, ठीक है। आगे बढ़ें, प्रश्न क्रमांक नौ है हमारा, भारत के किस राज्य में, राज्य में होगा वो अलग अलग है, चांदी उपलब्ध नहीं, उपलब्ध नहीं होती है। ओके, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गुजरात या आपका झारखंड। याद रखिएगा गुजरात में आपका चांदी उपलब्ध नहीं होती है, बाकी सारे जगह में आपका चांदी उपलब्ध। तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो इसे बिल्कुल गहन अध्ययन का क्षेत्र मानिए खनिज संसाधन को। प्रश्न हमेशा दिखने को मिलेंगे, लेकिन प्रकृति बदलती जाती है, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ रहा प्रश्न क्रमांक दस हमारा, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य तांबे का सबसे बड़ा उत्पादक है? अभी बताया थोड़ी देर पहले, कौन है? मध्य प्रदेश। वर्तमान के अनुसार भी आपका क्या है? मध्य प्रदेश है, ठीक है। आगे बढ़े, सूची एक एवं सूची दो को सुमेलित कीजिए एवं नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ओके, ठीक है, आगे देखते हैं। कालाहांडी, ओके, जवार, कोलार, क्या क्या दिया है? खनन क्षेत्र और खनिज संपदा। आइए देख लेते हैं इसे भी, ठीक है। कोलार याद रखिए, मुझे तो यह याद आ रहा है प्रश्न करने का आपका अप्रोच क्या होना चाहिए इसमें। कोलार, ठीक है, कोलार जो है आपका सोने के लिए प्रसिद्ध है, तीन का एक होगा, ठीक है, मेरे को ये याद आ रहा है अभी जस्ट इंस्टेंट, ठीक है। वैसे कालाहांडी मेरे को मालूम है कि आपका बक्साइड वाला क्षेत्र है, ठीक है, उड़ीसा में, लेकिन बता रहा हूँ कोलार। अरे के जी एफ मूवी देख रहे होगे ना सब के सब, ठीक है, सब के सब नहीं देख रहे होंगे, क्षमा चाह रहा हूँ, जो फैन फॉलोइंग होगा उनका जो है वो ज़रूर देख रहा होगा, पूरा बॉक्स ऑफिस को हिला के रख दिया है, ठीक है। चलो आइए हम प्रश्न सत्र की ओर आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो क्या है कालाहांडी, बॉक्साइड, ठीक, तो क्या दिख रहा है, एक का तीन, ठीक है, कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, ये वाला हो गया और आपका ये वाला हो गया, ठीक है। और तीन का मेरे को क्या दिख रहा है, एक दिख रहा है, यहाँ दिखाई दे रहा है मेरे को, तो ये होगा इसका आंसर। फिर नाराज हो गए बोर्ड महोदय, आराम से कर रहा हूँ भाई, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। तो अप्रोच कैसा रखना है, तो क्या हो जाएगा इसका, एक का हो गया आपका बॉक्साइट, ठीक है, जवार जो है वो आपका तांबा के लिए प्रसिद्ध है, ठीक, सॉरी जस्ता के लिए प्रसिद्ध है, राजस्थान में है जवार, ठीक। फिर उसके बाद है आपका मुसाबनी, ठीक है, ऐसे इस प्रकार से याद रखना है इसे, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए, ये रहा आपका बॉक्साइट क्षेत्र का जितना भी आपका नक्शा है, मतलब आपका जो जो क्षेत्र है उसे स्क्रीनशॉट लीजिए और बिल्कुल रट डालिए, याद कर लीजिए इसे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, आइए। प्रश्न क्रमांक बारह है हमारा, निम्न में से किस राज्य में टीन अयस्क का प्रमुख भंडार है? ठीक है, बिल्कुल अगर टीन अयस्क से प्रश्न पूछता है, आंख बंद करके छत्तीसगढ़ लगा देना है, भारत का एक मात्र राज्य जो कि टीन का उत्पादन करता है। आइए आगे बढ़ें।
मतलब टीन अयस्क वहाँ मिलता है, ठीक है। तो आपका प्रश्न क्रमांक तेरह है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक है? देखिए भाई, आंध्र प्रदेश, बिहार, झारखंड या राजस्थान। आंध्र प्रदेश में आपका अभ्रक याद रखना है, ठीक है। यहाँ देखो नक्शे में कहाँ गया भाई, ये पेज में, ठीक है, आंध्र प्रदेश अभ्रक ये रहा, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं, कहाँ गया भाई प्रश्न, ये रहा आंध्र प्रदेश लिए। अब आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह है, सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर कहाँ पाया जाता है? याद रखना है राजस्थान के मकराना में सर्वोत्तम किस्म का आपका संगमरमर प्राप्त किया जाता है यहाँ से। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक पंद्रह है हमारा, निम्नलिखित शैल क्रमों में से कौन सा भारत का नब्बे प्रतिशत से अधिक कोयला प्रदान करता है? पहले दूसरे क्वेश्चन में बताया हूँ गोंडवाना क्रम का। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक सोलह हमारा, कोयला मंत्रालय रिपोर्ट के अनुसार एक चार दो हज़ार चौदह को निम्नलिखित राज्यों के प्रमाणित कोयला भंडार की दृष्टि से सही अवरोही क्रम क्या है? याद रखिएगा अट्ठारह उन्नीस के अनुसार भी आपका आंकड़ा कैसा है, सबसे पहले आएगा आपका <clears throat> अवरोही क्रम बोला है ना, तो सबसे पहले बड़ा होगा जहां ज़्यादा है, तो इस प्रकार आपका झारखंड, ठीक है, झारखंड दिख रहा है दो में, ठीक है, झारखंड उड़ीसा होगा, सही है, तो ये आपका डी आंसर होगा, मेरे को दिखाई दे रहा था यहाँ से, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, ये होगा इसका आंसर, ठीक है। वर्तमान का आंकड़ा भी देखते हुए चलिए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक सत्रह है हमारा, सूची एक एवं सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा सूचियों में नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए, ठीक है भाई, आइए आगे बढ़े। यहाँ देखेंगे अपन दामोदर घाटी कोयला खदान, फिर से वैसे ही प्रश्न आ गया, कोयला उत्पादक क्षेत्र, ठीक है, दामोदर घाटी, ओके। <clears throat> तो दामोदर घाटी कहाँ है? बराकर याद रखना है, कोयला उत्पादन क्षेत्र, ठीक है, कहाँ है आपका दामोदर घाटी क्षेत्र, झारखंड वाला क्षेत्र, ठीक है, तो इस प्रकार याद रखना है। सोन घाटी मध्य प्रदेश में होगा, यह दिख रहा है उमरिया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, एक तीन दिखाई दे रहा है, एक तीन एक तीन, ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। जो बच्चे को नहीं दिख रहा होगा तो इसका आंसर क्या होगा, एक तीन चार दो, ठीक है, एक तीन चार दो, इस प्रकार होगा इसका आंसर। ये नीचे में देख सकते हो, अब तो दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, इस प्रकार से इसका सूची बनाना है। तो हमारे को हमें क्या क्या चाहिए था, दामोदर घाटी बराकर क्षेत्र, ठीक है, सोन सोन घाटी अपना उमरिया, ठीक, तो एक तीन मिल गया हमको, तो चार क्या हो जाएगा, इसको गोदावरी का चार हो जाएगा सिंगरेनी, और महानदी घाटी तलचर उड़ीसा वाला क्षेत्र। तो इस प्रकार से हमें प्रश्न बनाना है। आइए आगे बढ़े, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक, आगे बढ़े आइए।
प्रश्न क्रमांक अट्ठारह हमारा, भारत में सबसे पुराना तेल का भंडार कहाँ है? याद रखिएगा असम दिख रहा होगा, ठीक, ये रहा डिगबोई असम, ठीक है, सबसे पुराना आपका कच्चे तेल का क्षेत्र, ये इस प्रकार से आपको दिखेगा तेल एवं खनिज वाला क्षेत्र, ठीक। इसे स्क्रीनशॉट लीजिए और बनाइए, ये बॉम्बे हाई वाला एरिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक उन्नीस है हमारा, निम्नांकित राज्यों में 2013-14 में कौन सा, ये 13-14 और उस समय 2014 ऐसा करके सोच के कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। प्रश्न वही लिए गए हैं जो वर्तमान आंकड़ों से मेल खाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए आपका 2013-14 में कौन सा राज्य पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? देखो असम तो नहीं है, ठीक है, गुजरात नहीं है, आंध्र प्रदेश नहीं है, राजस्थान है, याद रखिएगा, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा आंसर? राजस्थान। और आपका गुजरात और असम वाला क्षेत्र जो है बारह बारह प्रतिशत कुछ जो है उसका क्षेत्र आता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक बीस है, ये वर्तमान आंकड़ों के अनुसार बता रहा हूँ ना, वो दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस के आंकड़े थे, ये वाला ये वाला आंकड़ा जो है दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस का आंकड़ा, उसके बाद जो है आंकड़े रिलीज नहीं हुए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक बीस है, लेनुज पेट्रोल उत्पादक क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? ठीक है, तो याद रखना है आपका ये कहाँ है, गुजरात क्षेत्र में, ठीक है, लेनुज पेट्रोल उत्पादक क्षेत्र। आइए आगे बढ़ते हैं। कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? ठीक है, देखो कोयला जीवाश्म ईंधन है, ठीक, डीजल है, पेट्रोल है, लकड़ी नहीं है, ठीक है, ये ठोस जैव ईंधन है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना। जीवाश्म क्या होता है? जीवाश्म जो होता है वो आपका जितने भी आज से करोड़ों साल पहले पेड़ और मरे हुए जीव जो है जमीन में दफन हो गए थे, तो वही जो है जीवाश्म के रूप में आज उन्हें हमें हम उपयोग में ला रहे हैं खनन एवं उत्खनन द्वारा। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए प्रश्न क्रमांक बाईस है, तुरामडीह में किस खनिज का खनन होता है? ओके ठीक है, तुरामडीह, हाँ ये झारखंड में ही है। तुरामडीह जो है आपका यूरेनियम का खनन होता है यहाँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार जादूगुड़ा प्रश्न का आंसर लगाइए, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन आंसर है, ठीक है, क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो यूरेनियम हो जाएगा जादूगुड़ा, जैसे दिखे तो क्या याद रखना है, यूरेनियम झारखंड में ये भी। आगे बढ़ते हैं, आइए। कैमूर पठार किसके लिए प्रसिद्ध है? याद रखिएगा कैमूर पठार बिहार का दक्षिण वाला क्षेत्र, नाराज हो जाता है ये बार बार मेरे से, चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा छोटा नागपुर पठार, जिस संसाधन में समृद्ध है वह है छोटा नागपुर पठार। देखिए, ओहो ये तो अलग प्रकार का प्रश्न है, प्रश्न की प्रकृति देखते रहिए, ठीक है। मैं क्या सोचा गोंडवाना क्रम का क्षेत्र तुरंत आंसर लगा दिया जाएगा, लेकिन सोचो यहाँ पर प्रश्न को थोड़ा सा घुमाया है, ठीक है। देख लेते हैं। कुशल श्रमिक, जल विद्युत, उपजाऊ मृदा, ऐसा नहीं है। खनिज के लिए आपका छोटा नागपुर का पठार वाला क्षेत्र, छत्तीसगढ़ का आपका आ, उत्तर उत्तर पूर्वी वाला क्षेत्र और आपका झारखंड वाला क्षेत्र, और बिहार का कुछ दक्षिणी भाग भी इसके अंतर्गत आता है। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका लास्ट जो मैंने मैंने प्रश्न कराया था उस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, तो इस प्रकार से ये आंसर है। आज का प्रश्न जो है उसका आंसर ज़रूर से ज़रूर इसका उत्तर दीजिएगा। बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर बिल्कुल सही दिया है। ठीक है, उसको मैं उनको सबको शुभकामनाएं देता हूँ अपने उज्जवल भविष्य के लिए। तो उसी प्रकार आइए हम आगे बढ़ते हैं। ये रहा आज का प्रश्न। ठीक है, यहाँ दिखाई दे रहा होगा, इंग्लिश में लिख दिए सर, हिंदी में भी है। ठीक है, ओहो हो हो, ये तो क्रांति वाला क्षेत्र हो गया। ठीक है, इसे मिटा देते हैं, ये भी डिलीट करो। ये रहा, ये रहा आज का प्रश्न। ठीक है, तो इसे आप लोगों को बनाना है। ठीक है, ये आपका इंग्लिश वालों के लिए और ये आपका हिंदी वालों के लिए, दोनों प्रकार से इसका उत्तर देना अनिवार्य है। ठीक है, ओ हो हो, क्षमा चाहूँगा जी, ये इंग्लिश वालों के लिए उत्तर है पिछली कक्षा का। ठीक है, तो ये आपका आज का प्रश्न है जिसे आपका इसका उत्तर आज आपको देना है। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद छात्रों।